डाक्टर रेफीजे अब्दूलकलाम भारत के पूर्व राष्टपती दमिशाइल मैना उफ ता इंडिया सपने वो नहीं जो आप सोते समय देखते हैं वलकि सपने वो हैं जो आपको सोने नहीं देते आपके सपने सच होने से पहले आपको सपने देखने होंगे आसमान की ओर देखो हम अकेले नहीं हैं जो लोग सपने देखते हैं और कठिन मेहनत करते हैं पूरा ब्रह्मान उनके साथ है अगर कोई देश रष्टाचार से मुक्त हो और सारे लोग अच्छी सुद्ध मान सिकता वाले हो तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि केवल तीन लोग ही ऐसे देश का निर्मार कर सकते हैं वो हैं माता पिता और गुरू महान सपने देखने वाले महान लोगों के सपने हमेशा पूरे होते हैं विवाओं को मेरा संदेश है कि अलग तरीके से सोचें कुछ नया करने का फ्यत्न करें अपना रास्ता खुद बनाएं और असंभों को हासिल करें अपने कार में सफल होने के लिए आपको एकागरचित होकर अपने लक्ष पर ध्यान लगाना होगा जब तक पूरा भारत उठकर खड़ा नहीं होगा संसार में कोई हमारा आदर नहीं करेगा इस दुनिया में डर की कोई जगए नहीं है केवल सक्ति की पूजा होती है एक छात्र की सबसे महतपूर विशेषता होती है प्रस्न पूछना और उन्हें प्रस्न पूछने दे विज्ञान मानपता के लिए खुब सूरत तोफा है हमें इसे बिगारना नहीं चाहिए सिखर तक पहुँचने के लिए ताकत चाहिए होती है चाहिए वो माउंट एवरिष्ट का सिखर हो या आपके पेसे का एदि या आप सूरज की तरह चमकना चाहते हैं तो पहले सूरज की तरह जलना सीखें मैं इस बात को स्विकार करने के लिए तयार था कि मैं कुछ चीजे नहीं वदल सकता प्रजुलित मन के खिलाब कोई भी प्रतिवन्द खड़ा नहीं हो सकता मैं द्रड़ता से विश्वास करता हूँ कि जब तक किसी ने विफलता की कड़वी गोली नहीं खाई है तो कोई भी सफलता के लिए परयात आकांचा नहीं कर सकता मैं ने 18 मिलियन युवाओं से मुलाकात की है और प्रतेक अनोखाफ होना चाहता है इस वर हर जगे है इसी भी मिशन की सफलता के लिए रचनात्मक नेत्रत आवस्षक है